अगर आपने फ्लिपकार्ट के एप्लीकेशन से कोई भी प्रोडक्ट को ऑर्डर किया है और उसका डिलीवरी भी हो चुका है तो उसे आप रिटर्न करके रिफंड कैसे ले सकते हो, इसके बारे में अभी हम बात करेंगे और जानेंगे फुल लाइव प्रूफ के साथ। तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरे एंड तक देखिए, तभी आपको यहाँ पे समझ में आने वाला है। देखिए, अगर आपने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है और उसका डिलीवरी भी हो चुका है, अब आपको रिटर्न करना है या फिर रिफंड करना है तो कैसे हो सकता है, इसी के बारे में अभी हम बात करेंगे और जो भी स्टेप या फिर जो प्रोसेस होता है उसको हम देखेंगे फुल लाइव प्रूफ के साथ। देखिए, आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि मैं अपना फ्लिपकार्ट अकाउंट खोल लिया हूँ और ऑर्डर वाले सेक्शन में आ चुका हूँ। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कई सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जिसका आज डिलीवरी होने वाला है और जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इस प्रोडक्ट का डिलीवरी भी हो चुका है और ये प्रोडक्ट मुझे सही नहीं लगा तो अब मुझे रिटर्न करना है और पैसा मुझे रिफंड लेना है। देखिए, रिटर्न करने पर कई सारे कंडीशन होता है, जैसे कि आपको एक्सचेंज करके मिलेगा या फिर आपको रिफंड ही मिलेगा पैसा। तो आप रिफंड कैसे ले सकते हो या फिर रिप्लेसमेंट कैसे कर सकते हो, इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कई सारे ऑर्डर है जिसका आज डिलीवरी होने वाला था और हो भी चुका है और प्रोडक्ट काफ़ी बेकार है। मैं आपको प्रोडक्ट नहीं दिखाने वाला हूँ, लेकिन कुछ शॉर्ट्स वगैरह है, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अब चलिए हम बात करते हैं कि जिस प्रोडक्ट का डिलीवरी हो चुका है उससे आप रिटर्न करके रिफंड कैसे ले सकते हो। सबसे पहले आपको नीचे में दिखेगा रिटर्न का बटन, इस पर आपको टैप करना है। उसके बाद आगे कुछ इस तरीके का स्टेप खुल के आ जाएगा। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, पूछेगा कि रिटर्न करने का रीजन क्या है, तो आपको कोई सा भी रीजन सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ रिसीव्ड ए ब्रोकन या फिर डैमेज आइटम, इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ because इसमें कंडीशन कई सारे हैं और यहाँ से हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया हूँ थर्ड ऑप्शन को। उस पर कुछ इस तरीके से लेआउट आ जाएगा। यहाँ पर पहला कंडीशन है कि आपने जो ऑर्डर किया था उससे अलग साइज में आपको डिलीवरी मिल चुका है, या फिर जो आपने कलर में ऑर्डर किया था डिफरेंट कलर में आपको डिलीवरी मिला है। तो कई सारे कंडीशन है, आपको जो भी जेन्युइन कंडीशन लगे उसके हिसाब से आप कर सकते हो। अगर आपको कोई समझ में नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पर कर दीजिएगा डिफरेंट कलर। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से भरना पड़ेगा comment में। अगर आपको comment में कुछ एक्स्ट्रा चीजें लिखना है तो आप लिख सकते हो। मैं यहाँ पर लिख दिया हूँ डिफरेंट कलर्स, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ये लिखने के बाद आपको करना है कंटिन्यू। कंटिन्यू करने के बाद आगे का स्टेप आएगा जो कि होगा कि आप इस प्रोडक्ट के साथ क्या करना चाहते हो, क्या आपको रिफंड चाहिए या फिर एक्सचेंज चाहिए या फिर रिप्लेसमेंट चाहिए। तो तीनों ऑप्शन है, आपको जो सही लगे कर सकते हो। मैं यहाँ पर पैसा ही रिफंड लेने वाला हूँ। वैसे यहाँ पे तीनों बटन है, आप रिफंड भी ले सकते हो या फिर एक्सचेंज करा सकते हो सेम आइटम के साथ, या फिर रिप्लेसमेंट कर सकते हो किसी अन्य प्रोडक्ट के साथ। तो आपको जो सही लगे आप स्टेप कर सकते हो। मैं आपको यहाँ पर सिर्फ प्रोसेस बता रहा हूँ। आपको यहाँ पर रिफंड वाले पर टैप करना है। रिफंड वाले पर टैप कीजिएगा और कंटिन्यू कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से नीचे में आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा कि आपको पेमेंट किस मेथड से लेना है। पहला ऑप्शन है कि गिफ्ट वॉलेट में आप ले सकते हो, जो कि आपको इंस्टेंट अभी अभी मिल जाएगा। और दूसरा ऑप्शन है कि आप ओरिजिनल पेमेंट मेथड में ले सकते हो। ओरिजिनल पेमेंट मेथड में आपको अमाउंट चाहिए तो थोड़ा सा टाइम आपको लगेगा। यहाँ पे दिखा रहा है कि 5 to 7 working days लग सकता है आपके ओरिजिनल पेमेंट मेथड में पैसा आने में। तो मैं यहाँ पर ओरिजिनल पेमेंट मेथड को ही सिलेक्ट कर लेता हूँ।
जिससे मेरे UPI से लिंक वाले बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा। ये सारे स्टेप करने के बाद आपके रिटर्न का रिक्वेस्ट ले लिया जाएगा। अगर आपने डिलीवरी के टाइम ही इसे रिटर्न किया है तो डिलीवरी एजेंट उसी समय आपसे प्रोडक्ट ले लेंगे, अन्यथा अगर आपने बाद में किया है तो डिलीवरी एजेंट 1-2 दिन में आ जाएंगे आपके लोकेशन पर और आपके पास से प्रोडक्ट को ले जाएंगे। उसके कुछ दिनों के बाद आपको रिफंड आपके अकाउंट में मिल जाएगा। यही प्रोसेस होता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं होता है। आपको जिस भी तरीके से और जिस भी पैकेट में मिला है उसको उसी में रख देना है और डिलीवरी एजेंट आएंगे और जो भी आपको दिए हैं, because होता है ओपन बॉक्स डिलीवरी, तो वो सारा चीज़ चेक करेंगे और चेक करने के बाद ले जाएंगे। उसी समय आपको पेमेंट मिल जाएगा। मतलब ये सब होने में 5 to 7 days लग जाता है रिटर्न से रिफंड लेने में। तो कुछ इस तरीके से आप फ्लिपकार्ट के एप्लीकेशन पर ऑर्डर करके और ऑर्डर सही ना लगे तो उससे आप रिटर्न करके रिफंड ले सकते हो। सारा स्टेप को मैंने आपको फुल लाइव प्रूफ के साथ दिखा दिया। धन्यवाद।